हेलो दोस्तों, मैं चंडीगढ़ बोल रहा हूँ। मैं भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश हूँ जो Punjab और Haryana राज्यों की राजधानी के रूप में कार्य करता हूँ। मैं स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से ही भारत का पहला योजनाबद्ध शहर होने के कारण काफी लोकप्रिय भी हूँ। मेरे शहर का डिजाइन फ्रांस में जन्मे स्विस वास्तुकार ली कार्बुजिए द्वारा किया गया था और मैं अपने शहरी डिजाइन के लिए पूरे भारत में काफी प्रसिद्ध हूँ। मेरा नाम प्राचीन चंडी मंदिर की देवी चंडी के नाम पर रखा गया है और मुझे भारत सरकार के एक अध्ययन द्वारा वर्ष 2010 में भारत का सबसे साफ सुथरा शहर भी बताया गया था। मेरे पास एक ऐसी संस्कृति है जिसमें पारंपरिक Punjab के साथ साथ आधुनिकता का मिश्रण देखने को मिलता है। मैं एक बहुत ही सुंदर शहर हूँ जो दिखने में एकदम सपने के जैसा लगता हूँ। मैं अपनी मासूमियत और सुंदरता से हर किसी को आकर्षित कर सकता हूँ। मैं Punjab राज्य में हिमालय की शिवालिक श्रेणी की तलहटी में स्थित हूँ। इसी वजह से मेरे शहर का मौसम साल भर काफी अनुकूल रहता है। दोस्तों, मैं यानी Chandigarh कभी भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के सपनों का शहर हुआ करता था और आज मुझे एशिया और दुनिया के सबसे खूबसूरत और सुविधाजनक शहरों में से एक माना जाता है। इसी वजह से मुझे द सिटी ब्यूटीफुल भी कहा जाता है, क्योंकि मुझे भारत के सबसे संपन्न महानगरीय क्षेत्र में से एक माना जाता है। और जब भी भारत में व्यवस्थित शहरों की बात आती है तब मेरा यानी Chandigarh का नाम सबसे पहले आता है। मुझे स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सबसे पुराने प्लांट सिटी का दर्जा प्राप्त है। दोस्तों, मेरी संरचना किसी को भी अपनी ओर आकर्षित कर सकती है। सड़कें हो या गलियां, आपको सब सुव्यवस्थित तरीके से दिखेंगी तथा शहरी योजनाबद्धता और शांति के कारण Chandigarh शहर में देश की एक बड़ी आबादी रहने का ख्वाब देखती है। दोस्तों, मेरे शहर का Chandigarh का क्षेत्रफल लगभग 44 वर्ग मील तक फैला हुआ है और वर्तमान जनगणना के अनुसार मेरे शहर की जनसंख्या 11 लाख के लगभग है तथा औसत साक्षरता दर इक्यासी दशमलव नौ परसेंट है, जो राष्ट्रीय औसत साक्षरता दर चौसठ दशमलव आठ से अधिक है। और यहाँ बोली जाने वाली भाषा हिंदी, पंजाबी, अंग्रेजी व Chandigarh की बोली जाने वाली प्रमुख भाषाएं हैं। और इसके अलावा मैं समस्त उत्तर भारत में एक प्रमुख शिक्षा केंद्र के रूप में भी जाना जाता हूँ, जहाँ नजदीकी राज्यों जैसे Punjab, Haryana, हिमाचल, जम्मू कश्मीर व उत्तराखंड आदि से भारी संख्या में विद्यार्थी पढ़ने के लिए आते हैं। फ्रेंड, मेरा आधिकारिक लोगो यानी प्रतीक चिन्ह खुला हाथ है जो शांति और सुलह का खुला संदेश भेजता है। मेरे शहर में अधिकांश सरकारी अधिकारियों या सरकारी सेवानिवृत्त लोगों के घर मिलेंगे, इसी कारण मुझे पेंशन भोगियों के स्वर्ग का खिताब भी मिला हुआ है। इसके अलावा मेरे Rose Garden का नाम एशिया के सबसे बड़े Rose Garden के नाम से विख्यात है। आपको इस Rose Garden में 1600 से भी अधिक गुलाब की प्रजातियां मिल जाएंगी। दोस्तों, अगर बात करें मेरे शहर के इतिहास की तो भारत पाक विभाजन के बाद Punjab को लाहौर के स्थान पर एक नई राजधानी की जरूरत थी। तब स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने एक नए और नियोजित शहर के निर्माण का फैसला किया जिस वजह से Chandigarh अस्तित्व में आया। एक नवंबर 1966 को मुझे केंद्र शासित प्रदेश और Punjab व Haryana की राजधानी घोषित किया गया था और मुझे यानी Chandigarh को आजादी के बाद भारत में सबसे विकसित और आधुनिक युवा शहरों में से एक माना जाता है। दोस्तों, मेरे पास पर्यटन का आकर्षण यानी प्राचीन ऐतिहासिक स्मारक नहीं है, लेकिन Chandigarh में अद्भुत वास्तुकला और मनोरम दृश्य देखे जा सकते हैं जो निश्चित तौर पर आंखों को सुकून देते हैं, क्योंकि आधुनिक वास्तुकला की विद्वता ने मुझे कुछ पर्यटन आकर्षण दिए हैं। हरे मैदान और पेड़ों की कतारों के बीच में बने मुख्य मार्ग के साथ ही साफ सुथरी सीधी रेखाओं में बने रिहायशी मकान मनोरम दृश्य पैदा करते हैं। फ्रेंड, एक सर्वे के अनुसार Chandigarh में रहने वाले लोग भारत के अन्य राज्यों में रहने वाले लोगों से अधिक खुशहाल जीवन व्यतीत करते हैं तथा मेरे पड़ोसी शहरों पंचकूला और मोहाली दोनों को एक साथ ट्राई सिटी कहा जाता है। मैं दिल्ली से करीब 245 किलोमीटर दूर स्थित हूँ। इसके अलावा Chandigarh में घूमने के लिए कई खूबसूरत जगह भी है, जैसे Rock Garden, सुखना झील, Terraced Garden, सरकारी संग्रहालय और art gallery, Musical Fountain, Rose Garden, Pinjore Garden, Fun City आदि देखा सकते हैं। फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।